Hello guys, welcome back to Chill Medicos. तो यार जो मैंने आपका पिछला लेक्चर लिया था उसमें मैंने आपको बता दिया है, ठीक है, recombinant DNA technology and its principle. अब पढ़ेंगे यार अपन उसकी एप्लीकेशन, जो अपन ने पिछले लेक्चर में पढ़ा था ना Recombinant DNA Technology, यहाँ पे पढ़ेंगे अपन उसकी एप्लीकेशंस क्या होती हैं। इससे पहले यार बताने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो चैनल सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि मैं आपको ना सारी की सारी Biochemistry पढ़ाने वाला हूँ, ठीक है। और आपके लिए ना मैं नोट्स वगैरह सब अपने telegram channel पर प्रोवाइड करवा रहा हूँ, तो आप जाके नोट्स वहाँ से ले सकते हो। तो चलो यार स्टार्ट करते हैं अपन अपनी एप्लीकेशंस ऑफ आरडीए टेक्नोलॉजी, ठीक है। तो यार पहले इसकी एप्लीकेशन क्या होती है, मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ डिसीज़, मतलब कि डिसीज़ है ना यार उसका मॉलिक्यूलर बेसिस, मतलब कि वो कहाँ से हो रही है, ठीक है, क्या बेस है उसका, उस डिसीज़ का, ठीक है, उसका पता लगाने के लिए अपन R D A tech, R D N A technology का यूज़ करते हैं, ठीक है। Use to understand the molecular basis of number of diseases, ठीक है। जैसे अपना क्या हुआ, फैमिलियल, ठीक है, हाइपर कोलेस्ट्रीमिया, मतलब कि कोलेस्ट्रॉल का ज़्यादा बढ़ जाना, तो इसका क्या कॉज है, मॉलिक्यूलर बेस क्या है, कहाँ पे किस जीन में डिफेक्ट आ रहा है, ठीक है, कौन से प्रोटीन में क्या हो रहा है, इन चीज़ों का पता लगाने के लिए अपन यार आरडीए टेक्नोलॉजी का यूज़ करते हैं। सेकंड, सिकल सेल डिसीज़, आपको उसमें पता है यार क्या होता है, सिक्स्थ पोजीशन पे क्या जाता है, वैलिन रिप्लेस हो जाता है वहाँ पे, ठीक है, बैलेंस रिप्लेस हो जाता है। तो ये सिक्स्थ पोजीशन पे हो रहा है, तो अपने को कैसे पता चल रहा है, अपन R D A, R D N A technology का यूज़ करते हैं, ठीक है। वहाँ पे जो अल्ट्रेशन आ रहा है अमीनो एसिड्स का, ठीक है, किस पोजीशन पे आ रहा है, ठीक है। थैलीसीमिया, ठीक है, सिस्टिक फाइब्रोसिस किस वजह से हो रहा है, ठीक है। ये सारे सारे मैंने आपको ना कॉज ना म्यूटेशन में पहले पढ़ा रखे हैं, तो आप वहाँ पे जाके देख लीजिए, ठीक है। और देखते हैं अपन, पहला यूज़ अपन ने देख लिया molecular basis of disease, disease का अपन मॉलिक्यूलर बेसिस डिटरमाइन करने के लिए अपन आरडीएनए टेक्नोलॉजी का यूज़ करते हैं। सेकंड है अपना डायग्नोसिस ऑफ डिसीज़, डिसीज़ का पता लगाना, ठीक है, कि डिसीज़ का पता लगाने के लिए अपन आरडीएनए टेक्नोलॉजी का यूज़ करते हैं, ठीक है। क्या होता है, RDNA technology use to diagnose existing disease. आपको पहले से कोई डिसीज़ है ना, तो उसका पता लगाने के लिए अपन R D A, R D N A technology का यूज़ करते हैं। तो दो हो गए अपने। तीसरा देखते हैं प्रोडक्शन ऑफ प्रोटीन्स, ठीक है, human proteins can be produce, ठीक है, अबंडेंस फॉर थेरेपी के लिए बना सकते हैं अपन, रिसर्च के लिए एंड डायग्नोसिस के लिए। इन चीज़ों के लिए अपन क्या कर सकते हैं, अपन प्रोडक्शन ऑफ प्रोटीन करवा सकते हैं इस टेक्निक से। ऐसे मान के चलो मैं आपको समझा देता हूँ यार, आपके पास एक डिजायरेबल जीन है ये, ठीक है, ये कोई से प्रोटीन को कोड कर रहा है, तो आप इसको वेक्टर में भेजा दो, वेक्टर जाएगा Host cell में, वहाँ से रेप्लिकेट करेगा, तो उस प्रोटीन का फॉर्मेशन कर देगा और वो प्रोटीन आप जनरली ह्यूमन को दे सकते हो, ठीक है। तो इससे क्या होगा, ह्यूमन में अगर कोई भी एनोमली आ रही है, उसके बाद कोई डिफेक्ट है, तो उससे वो क्या कर जाएगा, रिजिड हो जाएगा, मतलब कि वहाँ से उससे बच जाएगा, ठीक है। The primary aim of RDNA technology is to supply proteins for treatment. Treatment के लिए प्रोटीन सप्लाई करना, जैसे अपनी बात करते हैं अपन इंसुलिन की, तो आपको पता है डायबिटीज़ मेलाइटस में क्या होता है, इंसुलिन क्या हो जाता है, कम हो जाता है। तो जो है डायबिटीज़ मेलाइटस के पेशेंट होते हैं ना यार, उनको इंसुलिन दिया जाता है, ठीक है। अब एक चीज़ सुनिए यार, इंसुलिन जो दिया जाता है ना यार, उनको ओरली नहीं दिया जाता, उनको इंसुलिन दिया जाता है कहाँ से, इंट्राडर्मल, ठीक है, डर्मल ना कि इंट्रावीनस। मतलब जो उनकी स्किन रहती है ना, उनकी स्किन से बस थोड़ा सा ही अंदर किया जाता है। उनकी ये जो सिरंज रहती है ना, सुई होती है ना, वो काफ़ी छोटी होती है, ठीक है। उनको अपन बीन्स में ड्रेन नहीं करते, डायरेक्ट अपन स्किन के नीचे देते हैं। तो इससे क्या होता है, अपन डायरेक्ट ओरली इसलिए नहीं देते क्योंकि वहाँ पे इंसुलिन रहता है ना, उसका ब्रेकडाउन हो जाएगा। इंसुलिन या प्रोटीन, ठीक है, जो प्रोटीन को डाइजेस्ट करने वाले एंजाइम्स होते हैं उसको डाइजेस्ट कर देंगे तो अपनी बॉडी में कोई काम का नहीं रहने वाला, इसलिए उसको अपन देते हैं इंट्राडर्मल, ठीक है। आगे देखते हैं डायग्नोस्टिक, ठीक है, डायग्नोसिस के लिए जैसे अपनी एड्स है तो एड्स की डायग्नोसिस के लिए अपन यूज़ करते हैं आरडीएनए टेक्नोलॉजी के लिए, ठीक है, ये हो गया। और भी डिसीज़ होती हैं जैसे हेपेटाइटिस बी की वैक्सीन, ठीक है, इनको करने के लिए। अब यहाँ पे देखना, यहाँ पे जो टेबल दे रखी है ये आपके एग्ज़ाम के लिए यार, कि एग्ज़ाम टाइम पे आपको फिर जल्दी जल्दी रिवीजन करना है ना, तो आप इसको पढ़ के जा सकते हो, ठीक है। यहाँ पे देखिए आप, और इसमें दे रखे हैं प्रोटीन्स, ठीक है, जो कि अलग अलग चीज़ों में यूज़ हो रहे हैं, ठीक है। यार अपन अपने एंटीकोगुलेंट्स का बनवा सकते हैं, ठीक है, एंटीकोगुलेंट्स का करवाएंगे, ब्लड को क्लॉट नहीं होने देंगे, जो कि सर्जरी वगैरह में यूज़ आते हैं, ठीक है। और देखते हैं ह्यूमन ग्रोथ हार्मोन्स, अगर किसी के पास हार्मोन की डिफिशियंसी है तो अपन आरडीएनए टेक्नोलॉजी से क्या कर सकते हैं, सिंथेसाइज करवा कर उसको हार्मोन दे सकते हैं, ग्रोथ फैक्टर्स दे सकते हैं, ठीक है, कॉलोनी स्टिमुलेटिंग फैक्टर्स दे सकते हैं, इरिथ्रोपोइटिन्स दे सकते हैं जिसमें ब्लड का फॉर्मेशन ज़्यादा हो जाए, ठीक है, ब्लड फैक्टर्स दे सकते हैं, ठीक है, इंसुलिन दे सकते हैं डायबिटीज़ मेलाइटस में, ठीक है, इंटरफेरेंस दे सकते हैं, इंटरल्यूकिन्स दे सकते हैं रिस्पॉन्स के लिए, ठीक है, मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज़ दे सकते हैं यार, किसी के अंदर इम्यूनिटी अगर कमज़ोर हो रही है, ठीक है। तो ये सारे के सारे प्रोटीन्स होते हैं यार, वैक्सीन्स भी आता है इसमें, ठीक है। एक चीज़ आप याद कर लेना, वैक्सीन्स भी क्या बनाई जाती हैं यार आरडीएनए टेक्नोलॉजी से, जो कि काम आती है किसी भी चीज़ को प्रिवेंट करने के लिए। जैसे पोलियो की वैक्सीन है यार, उसको भी बनाया जाता है, ठीक है, आरडीएनए टेक्नोलॉजी से, जो कि यूज़ होती है पोलियो से बचाने के लिए, ठीक है। अब इसके बाद देखते हैं अपन फोर्थ क्या है, पेरेंटल डायग्नोसिस, ठीक है, स्पेसिफिक प्रोब, ठीक है, स्पेसिफिक प्रोब, इसमें क्या होता है, probe is the single stranded, ठीक है, पॉलीन्यूक्लियोटाइड ऑफ डीएनए और RNA that is use to identify the sequence on a target DNA. क्या होता है, अपने पास एक टारगेटेड डीएनए है, ठीक है, तो अपन क्या करेंगे, अपन, अपन क्या करते हैं, प्रोब डाल देते हैं डीएनए के अंदर, ठीक है। तो क्या होता है यार, जो प्रोब होता है वो सिंगल स्ट्रैंड रहता है, तो वो कॉम्प्लीमेंट्री के साथ कंबाइन कर जाएगा, हाइब्रिड कर जाएगा। तो इस वजह से यार वो प्रोब अपने को दिख जाएगा कि हाँ यार, उसको पहले फ्लोराइड्स मतलब कि फ्लोरेसेंट कर देते हैं कि वो अपने को दिख सके डाई वगैरह से। तो अपने को प्रोब की यूनिट तो पता रहती है, जो अपना प्रोब रहता है उसकी सीक्वेंस तो अपने को पहले से पता रहती है। तो उसकी वजह से ना अपन जो अपने पास टारगेट डीएनए रहता है तो उसकी भी अपन पता लगा सकते हैं, ठीक है।
तो क्या होता है, available parental diagnosis is possible, इसकी वजह से अपन पेरेंटल डायग्नोसिस कर सकते हैं। आगे देखते हैं जेनेटिक काउंसलिंग। इसमें क्या होता है, आपको पता है कि आपको कोई जेनेटिक डिफेक्ट है या फिर क्या है, कुछ है या नहीं है, तो आरडीएनए टेक्नोलॉजी की वजह से ना अपन उसको पता कर सकते हैं अपने को कुछ है या नहीं है। तो उसकी वजह से ना जो डिफेक्ट अपने मतलब कि ऑफ स्प्रिंग में जाने वाला था तो उसको अपन पहले ही समझ सकते हैं कि क्या है, ठीक है। तो उसके लिए अपन क्या आरडीएनए टेक्नोलॉजी का यूज़ करते हैं। Preventing disease is avoid passing defective gene to offspring, मतलब कि ऑफ स्प्रिंग में जाने से पहले अपन उसको स्क्रीनिंग करवा सकते हैं, काउंसलिंग करवा सकते हैं, मतलब चेक कर सकते हैं। तो उसकी वजह से क्या अपने को पता चल जाएगा, तो यार अपनी ऑफ स्प्रिंग में जाने से अपन उसको रोक सकते हैं, ठीक है। इसके बाद क्या आता है स्क्रीनिंग टेस्ट। स्क्रीनिंग में क्या होता है, screening can be perform on the prospective parents before conception, ठीक है। कंसेप्शन से पहले अपन इसको चेक करवाते हैं, कहीं प्रॉब्लम तो नहीं है, कुछ चीज़ में दिक्कत तो नहीं है जीन वगैरह में, ठीक है। तो उसमें भी आरडीएनए टेक्नोलॉजी का यूज़ होता है। जीन थेरेपी यार इसका तो बहुत आजकल यूज़ चल रहा है जीन थेरेपी में, इसमें आरडीएनए टेक्नोलॉजी का यूज़ हो रहा है। The ultimate cure of genetic disease, मतलब कि आपके पास कोई जेनेटिक डिसीज़ है ना, उसकी अल्टीमेट मतलब पूरी क्योर हो सकती है। It is induced normal gene into individuals who have the defective gene. अगर किसी इंडिविजुअल के पास डिफेक्टिव जीन है तो उसके अंदर अपन जीन थेरेपी के थ्रू क्या कर सकते हैं, अपन आरडीएनए टेक्नोलॉजी से बनाएंगे बिल्कुल सही वाला जीन और उस जीन को उसमें इंसर्ट करवा देंगे। तो उस वजह से क्या होगा, जो डिफेक्टिव जीन था वो तो निकाल दिया और वहाँ पे अपन ने सही नॉर्मल जीन लगा दिया। तो इस वजह से क्या अपन पूरी जो डिसीज़ थी ना जेनेटिक डिसीज़, उसको अपन क्योर कर सकते हैं। The strategy is to clone a normal copy of the relevant gene, जो रिलेवेंट जीन उसकी अपन नॉर्मल कॉपी बना लेते हैं, ठीक है, इनटू अ सुटेबल वेक्टर, उसको एक सुटेबल वेक्टर में डाल के, ठीक है, and incorporate into the genome of the host cell. वैसे मान के चलो यार यहाँ पे क्या है, एक ये आपको दिख रहा होगा एक कोई पेशेंट है, ठीक है, अच्छा डायग्राम बना है यहाँ पे, ठीक है, इसको कोई जेनेटिक डिसीज़ थी, ठीक है। तो क्या होता है यार, अपन ने यहाँ पे उस जीन को क्या कर लिया, क्लोन कर लिया जो कि एक नॉर्मल है, ठीक है। उस नॉर्मल जीन को ना अपन ने इसके सोमेटिक सेल में डाल दिया, ठीक है, और जो यहाँ डिफेक्टिव जीन था ना उसको बाहर एक्सक्लूड आउट कर दिया। तो क्या हो गया, तो यहाँ से जो इस बंदे को ना जो जेनेटिक डिसीज़ थी ना इसका उसका क्योर हो जाएगा, ठीक है, जिसकी वजह से वो डिसीज़ अपने को दिख रही थी। अब लेकिन आजकल क्या होता है, it is not possible at present to replace a defective gene with a normal gene at its usually location in the genome is appropriate cell, ठीक है। आप ऐसे समझिए यार, आजकल ये पॉसिबल अभी नहीं हुआ है कि ऐसे मान के चलो यार कोई बंदा है, ठीक है, ऐसे मान चलो कोई दस पंद्रह साल का बच्चा है, तो उसमें क्या होगा, उसमें यार इतने सारे सोमेटिक सेल हैं, अपनी बॉडी में कितने सारे सेल होते हैं, तो आप किस किस जीनोम को चेंज करते फिरोगे।
ठीक है। तो इसलिए यार अभी ये पॉसिबल नहीं हुआ, लेकिन इसकी एक पॉसिबिलिटी तब होती है यार जीन थेरेपी की, अगर कोई बच्चा पैदा होने से पहले ही, ठीक है, मतलब कि बर्थ लेने से पहले ही अगर उसके अपन जो जर्म सेल रहते हैं, जर्म सेल नहीं अपन ये बोल सकते हैं कि जो जब वो वहाँ पे रहता है अपना फीटस की कंडीशन में रहता है, तो उस टाइम पे अगर जो अपन स्टार्टिंग में ऐसे मान चलो कि जायगोट फॉर्मेशन हो गया, ठीक है, तो जायगोट टाइम पे ही अपन वहाँ पे अगर अपन ने screening कर ली कि डिफेक्टिव जीन है, तो उस जीन को अगर वहाँ अपन वहाँ पे रिप्लेस कर दें नॉर्मल जीन से, ठीक है, किससे, नॉर्मल जीन से, तो क्या होगा, तो उसके बाद जितना भी वहाँ पे प्रोडक्शन होगा वो सारे के सारे नॉर्मल जीन होंगे, ठीक है, इस वजह से उसकी क्योर हो जाएगी, ठीक है। इतना अपने को समझ में आ गया है। आगे चलते हैं ट्रांसजेनिक एनिमल्स, ठीक है, ट्रांसजेनिक एनिमल का भी फॉर्मेशन होता है। ट्रांसजेनिक एनिमल क्या होते हैं बताता हूँ आपको। Transgenic means containing genetic material into which the DNA from a different organism has been artificially induced. मतलब कि यार वो जेनेटिक मटेरियल उसका नहीं था, दूसरे इंडिविजुअल का था जो अपन ने उस एनिमल में डाला है, ठीक है, उसकी वजह से उसमें जो ट्रांसफॉर्मेशन आएगा यार, जो ट्रांसफॉर्म होगा वो, ठीक है, तो उसकी वजह से अपने ट्रांसजेनिक एनिमल्स का फॉर्मेशन होता है यार। जैसे मैं आपको बताऊँ यार कैसे, कि ऐसे मान के चलो अपन एक क्लासिकल एग्जांपल लेते हैं, ठीक है, क्लासिकल एग्जांपल ऐसे ले लेते हैं अपनी, क्या एक है अपनी गॉट, ठीक है, बकरी है, ठीक है, और दूसरा अपन ने क्या ले लिया, ऐसे डियर ले लिया, ठीक है, हिरण। तो अपने को क्या पता है यार, जो बकरी रहती है वो तो नॉर्मल रहती है, लेकिन जो डियर रहती है उसके ऊपर क्या रहते हैं, हॉर्न रहते हैं, ठीक है, नॉर्मली। अब यार जो गॉट थी ना यार, उसके यहाँ पे जो जिस लोकेशन में वो वहाँ रह रही थी, ठीक है, तो वहाँ पे उसकी प्रोटेक्शन की ना, ठीक है, यहाँ पे उसकी स्पेलिंग सही कर लेना, ठीक है, वहाँ पे जो उसकी ना मतलब कि जिस कंडीशन वो सर्वाइव कर रही थी ना, उसको वहाँ प्रोटेक्शन के लिए क्या बड़े हॉर्न चाहिए थे, ठीक है। मान के चलते हैं डियर के पास अपने काफ़ी बड़े हॉर्न होते हैं, ठीक है, जस्ट इमेजिन एग्जाम्पल बता रहा हूँ मैं, ठीक है। तो क्या करेंगे यार, डियर का ना अपन हॉर्न में जो अपना उसका जीन था ना, वो जीन अपन डाल देंगे गोट के अंदर, ठीक है, गोट के अंदर पहुंच जाएगा। तो क्या होगा, जो ट्रांसजेनिक गोट होगी ना, तो उसमें जो हॉर्न होंगे ना वो डियर जैसे होंगे, जो कि उस एनवायरनमेंट से उसको प्रोटेक्ट कर पाए, ठीक है। तो ये एग्जाम्पल ना अपना मनगढ़ंत था ना यार, ठीक है, इस मतलब कोई फिक्स नहीं है कि ऐसा होगा, ठीक है, ये मैं अपने आप से बता रहा था आपको समझाने के लिए, ठीक है। तो ऐसा होता है इस वाले में, तो ये मैंने आपको बता दिया है। आगे चलते हैं, the introduction of normal gene into the somatic cell. इसमें क्या होता है, अपन इंट्रोड्यूस करवाते हैं यार, ठीक है, किसका, नॉर्मल जीन का, किसमें, सोमेटिक सेल्स में। अब यहाँ पे एक चीज़ सोचिए कि आप अगर अपन सोमेटिक सेल में डालेंगे तो क्या होगा कि अगर एक इंडिविजुअल है, अगर उसको अपन सोमेटिक सेल में डालेंगे तो वो जो सोमेटिक सेल में डाल रहे हैं और उसके पास कोई भी डिफेक्ट है, ठीक है, तो क्या होगा, वो डिफेक्ट सिर्फ उसी इंडिविजुअल तक ठीक हो पाएगा। क्यों? क्योंकि वो तो उसके जर्म सेल में है ही नहीं यार, ठीक है, जर्म सेल तो उसका इफेक्टिव रहेगा जो कि प्रोजेनी में, प्रोजेनी के फॉर्मेशन के लिए लगेगा, ठीक है।
तो वहाँ का जो प्रोजेनी होगी ना वो तो डिफेक्टिव होगी, बट जो इंडिविजुअल होगा वो क्यूरेबल हो जाएगा, ठीक है। तो क्या होगा, somatic cell with defective gene correct the defective only in the treated individual not their is offspring. Offspring को नहीं कर सकते, सिर्फ उस इंडिविजुअल करेंगे और सोमेटिक सेल से कर रहे हैं। मैंने आपको पहले ही बताया, अगर जर्म सेल में अगर अपन करते हैं, ठीक है, फीटल लाइफ में अगर आप कर रहे हो ये सब चीज़ें, तो वहाँ पे क्या होगा, वहाँ पे जो आपका फीटस है ना, फीटस के बाद जितने भी सेल डिवाइड होंगे ना उसमें आपको बिल्कुल सही जीन आने वाला है, नॉर्मल जीन, तो उस वजह से ना वो पूरा का पूरा क्योर हो जाएगा, ठीक है। फॉरेंसिक मेडिसिन में इसका कैसे यूज़ होता है, ठीक है। फॉरेंसिक में आप देखते हो यार बहुत सारा, ठीक है, सीआईडी वगैरह में रहता है, ठीक है, उसमें वो क्या कर लेते हैं, किसी बंदे का बाल उठा के ले आते हैं, ठीक है, बाल ले आएंगे तो क्या होगा, हेयर की वजह से वो क्या उससे डीएनए एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं। फिर क्या करते हैं, उसमें ऐसा रहता है, मैं आपको बताता हूँ, एक अपने को हेयर मिला किसी सस्पेक्ट का, ठीक है, अपन ने सस्पेक्ट का ले लिया, और एक अपने को मिला क्राइम सीन पे हेयर, ठीक है। अब क्या होगा, इन दोनों की ना जो डीएनए रहेगा ना उसको मैच किया जाएगा, ठीक है, किससे मैच किया जाएगा, हाइब्रिडाइजेशन से। जब उसको मैच करते हैं ना यार, तो अगर इसमें अगर इनकी क्या हो गई, हाइब्रिडाइज कर गए ये लोग, ठीक है। ऐसे मान के चलो अपने को पता है कि ये वाला अपना मेन डीएनए है, ठीक है, और जो यहाँ पे क्राइम अपने को जो सस्पेक्ट है ना उसके अपने बनाते हैं प्रोब्स। अगर वो प्रोब्स अपनी क्राइम सीन वाले डीएनए से मैच कर जाते हैं तो अपने को क्या पता चल जाता है कि हाँ यार यही बंदा था और यही बंदे का बाल है। क्यों? क्योंकि यार जो हेयर रहेगा ना, उस डीएनए रहेगा ना, वो अगर इसका कॉम्प्लीमेंट्री है तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब यही हुआ ना कि ये बाल इसी का ही है, तभी तो इसका डीएनए मैच कर रहा है ना। तो ऐसे ना यार यूज़ करते हैं अपन इसका किसके, फॉरेंसिक मेडिसिन में, ठीक है। और देखते हैं एग्जांपल डीएनए फिंगरप्रिंटिंग, ठीक है, ऑल्सो कॉल्ड एट डीएनए जीनोटाइपिंग, ठीक है, डीएनए की प्रोफाइल बनाने के लिए, एनालिसिस ऑफ डीएनए सीक्वेंस, ठीक है, डिफरेंस क्या डिफरेंस है, ठीक है, can be use to determine familiar relationship, ठीक है, और the help identify to crimes, ठीक है, मतलब कि क्रिमिनल्स वगैरह जो होते हैं यार उनको भी पकड़ने में इसका हेल्प होता है, ठीक है। अगर मान चलो फैमिली रिलेशनशिप ऐसा होता है ना, कभी कभी कोई बोलता है नहीं यार ये मेरे फैमिली का है, मैं इस फैमिली से रिलेट करता हूँ, ठीक है, क्योंकि उसकी प्रॉपर्टी के बारे जो आप मूवी वगैरह में देखते रहते हो, तो उसमें क्या बोलते हैं, नहीं यार आप तो पहले डीएनए चेकअप करवाओ, अगर आपका डीएनए मैच कर जाता है तो हम लोग मान लेंगे, अगर वो उसी फैमिली से बिलोंग करता होगा तो उसका डीएनए तो यार मैच करने से रहा, ठीक है, क्यों? क्योंकि यार उसी फैमिली का होगा तो उसी फैमिली के जीन्स वगैरह आएंगे, तो ऐसा हो जाता है, ठीक है। कमर्शियल एप्लीकेशन में क्या होता है, बड़े रूप से जो चल रहे हैं, ठीक है, जैसे कि एग्रीकल-, एग्रीकल्चर एप्लीकेशन, ठीक है, उसमें कैसे यूज होता है, plant that are resist to a disease, insect, herbicides and drought, सूखा के लिए, ठीक है, एंड टेम्परेचर के लिए। एक्सट्रीम्स और मोर एफिशिएंट एट अ फिक्स नाइट्रोजन, ठीक है, being produce using a R D N A technology. क्या होता है यार, बहुत सारी जगह से मान के चलो मैं आपको बताता हूँ, ऐसे यहाँ पे खाली पेज तो अपने पास है नहीं, तो पेज करते हैं अपन ऐड और फिर समझाऊंगा आपको इसको अच्छे से मैं, ठीक है। ऐसे मान के चलो आप, ठीक है, कि ऐसे एक है अपना रीजन है, अपन बात करते हैं इंडिया की, तो अपन बात करते हैं एक एमपी की, ठीक है, और दूसरी बात करते हैं अपन यूपी की। तो यार क्या है एमपी में, क्या है एमपी में क्या हो रही है, अपनी रेन है ना, बारिश हो रही है ना जो, वो ज़्यादा हो रही है, ठीक है, और यूपी में क्या हो रही है, कम हो रही है। इतना अपने को समझ में आ गया। और देखते हैं, और टेम्परेचर देखते हैं, टेम्परेचर अपना क्या है, एमपी में ज़्यादा है, यूपी में क्या है, कम है, ठीक है, इतना समझ में आ गया अपने को। अब अपन इन दोनों को ही लेके चलते हैं, ठीक है। तो अब क्या होगा यार, जो एमपी की क्रॉप होगी ना, वो क्या करेगी, हाई रेन में भी चल सकती है, हाई टेम्परेचर में, और जो यूपी की क्लासिकल क्रॉप्स होंगी वो लो टेम्परेचर और लो रेन में भी चल पड़ेगी, ठीक है, उग जाएंगे आराम से। अगर बट कभी-कभी क्या होता है यार, अगर कोई भी अपने को ऐसा चाहिए कि यार एमपी में, एमपी में अगर मान चलो कभी कम बारिश होती है, ठीक है, कम बारिश हो रही तो उसके लिए अपन क्या करेंगे, अपन ना ऐसे माने चलो कि एक कोई अपना सीड है, तो उस सीड में ना यूपी वाले सीड का क्या करेंगे, जीन उठाएंगे जो कि अपना कम रेन पे भी चल जाता था, कम रेन पे भी अच्छा प्रोडक्शन देता, तो उस जीन को ना अपन इस वाली क्रॉप में, इस क्रॉप के सीड में ना इंसर्ट करवा देंगे। तो इसकी वजह से क्या होगा, इस सीड में ना जो एमपी वाला सीड था ना, उसमें ना रेजिस्टेंस आ जाएगा कि वो कम रेन पे भी उतनी पैदावार दे सकती है, ठीक है। तो ऐसे यार अपन क्या करते हैं, एग्रीकल्चर में यूज़ करते हैं इसका, ये अपने को समझ में आ जाता है। आगे बात करते हैं अपन इंडस्ट्रियल एप्लीकेशन में यूज़ करते हैं, कैसे, induce the production of enzymes, industry में क्या करवाते हैं, एंजाइम्स का प्रोडक्शन करवाते हैं। यूज टू डिटर्जेंट्स, जिनका अपन यूज़ करते हैं डिटर्जेंट्स में, शुगर्स में और चीज़ में। अब देखो आपके इसकी एप्लीकेशन बताता हूँ। अपने को पता है यार शुगर है, अगर कोई अपने को फर्मेंटेशन करवाना है तो फर्मेंटेशन में क्या होता है यार, अपने वहाँ पे भी एंजाइम लगता है, तो उन एंजाइम्स का प्रोडक्शन करवा देंगे। जो ब्रीवरीज इंडस्ट्रीज़ होती हैं उनमें फर्मेंटेशन होता है, वहाँ एंजाइम्स लगते हैं, ईस्ट हो गया, ठीक है, तो वहाँ से ऐसे एंजाइम्स का प्रोडक्शन करवाएंगे जो कि अपने इंडस्ट्रियल में काम आने वाला है। ऐसे चीज़ हो गया, आपको चीज़ बनाना, चीज़ के लिए पहले क्या आपको कर्ड बनाना पड़ेगा, ठीक, कर्ड या मतलब कि आपको उसको क्या करना पड़ेगा, मिल्क को, तो उसको ऐसी चीज़ें होती हैं जिसकी वजह से अपना वो एंजाइम्स जो कि अपने कमर्शियल यूज़ में आ रहे हो, ठीक है, कैसे इंडस्ट्रियल यूज़ में बड़े बड़े पैमाने पे अपने को काम आ रहे हैं। तो यहाँ पे यही होती है इसकी एप्लीकेशन यार। तो ये हो गई इसकी सारी की सारी एप्लीकेशन। तो आपको क्या करना है एग्जाम टाइम के लिए मैं आपको बता रहा हूँ। सबसे पहले आप यहाँ पे आओगे, अगर आपके पास एग्ज़ाम में काफ़ी टाइम है, दो तीन दिन का टाइम है, तो आप सारी थ्योरी पढ़ लेना इसकी, ठीक है, थ्योरी पढ़ लेना जितनी मैंने पढ़ाई है। और अगर आपके पास सिर्फ कम ही टाइम है, आपको रिवाइज़ करके जाना है दो तीन घंटे में, तो आप सिर्फ ना यहाँ पे क्या करना, ये जो टेबल दे रखी है मैंने, ये टेबल को पढ़ के जाना है, ठीक है, क्योंकि आप पहले से तो पढ़ रखे होगे, टेबल से आपको रिवीजन हो जाएगा, ठीक है, और आपका काम चल पड़ेगा। और ना ये चीज़ बहुत ज़रूरी है यार, आप इनको पढ़ के जाना, क्योंकि यार University में पाँच नंबर में क्वेश्चन आता है, ठीक है, और अपने को इसके साथ नहीं करना है कॉम्प्रोमाइज़, ठीक है। तो आप पढ़ के जाइए, बड़ी अच्छी मेहनत कीजिए यार। Thank you for watching, keep learning.